हलो नमस्कार दोस्तों मैं गंबीर सर आप सभी का वाइफाई क्लासेश में एक बार पुने स्वागत करता हूं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो पली चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले यह पस्ट पार्ट है हाइट इन डिस्टेंस से रिलेटेड कोईश बूल जाते हैं इसलिए मैं आपको एक बेदी अंदार और आसान कंसेप्ट के साथ इस तरह के क्वेश्चन को बिना पेंट के द्वारा सॉल्फ करना सिखा हूंगा सो आप कंटिन्यू वीडियो देखें जिससे कि आपको यह अच्छे डग से किलिर हो जाए और आप एक आप बता देता हूं थाइटी डिघ्री शाट डिग्री और आप 10 शाट और नव्य कैसे मान याद रख सकते हैं और पेतालीस पेतालीस नव्य यह कुछ लड़के जानते भी होंगे इसके बारे में लेकिन यह नहीं जानते होंगे कि इसे निकाला कैसे जाता है ठीक है वह भ बड़ी वाली संख्या उस पर अंडरूट लगा देना है बस यह आपके मान है 45 4590 के लिए आपको 112 याद रखना है और जो बड़ी संख्या उस पर अंडरूट लगा देना है क्लिए यह आप याद रख सकते हो 30 taking to 30 45어지ीं के 112 और इस पर बड़ी संक्या पर दोनों पर अंडर रूड आएगा आगे आपको क्या करना है देखो आप जब मान याद रख्षे से साइन 30 तो ऐसे जीरो 30 45 60 और 90 आज रखते थे तो मैं आपको यह टेवल लिख देता हूं वैसे आपको याद नहीं करने हैं आपको केवल यह दो चीजी समझ नहीं पर इसका कारण बता रहा हूं जो आप नहीं जानते होंगे कि यह कैसे निकाला जाता है इसका मान एक बटे दो होता है इसका एक बटे अंडरूड दो होता है इसका अंडरूड तीन बटे दो होता है और इसका एक होता है देखो मैंने पहले जो लिया है 30, 60 और 90 यह लिया है यानि कि एक बटे दो अंडरूट तीन बटे दो और एक यह लिया है इसमें हमें ज्यादा मान याद नहीं रखना हमें के वल अंस में याद रखना है तो मैं इस दो को मुझे खतम करना होगा तो मैंने इस पूरी समीकरण को दो से 12 beef बचा 2 इस तरह से आमने निकाल लién इसका मान क्या हangen होता है एक ल्대रूट तीन दो होता Moros अब इसको कैसे निकाला जाएगा 45, 45, 90 का, तो देखो 45 का, एक बटे अंडरूट 2 होता है, कितना होता है, एक बटे अंडरूट 2, उधर वाला सिका रहा हूं कि उसको कैसे निकाल सकते, 45 का होता है, एक बटे अंडरूट 2, और नब्बे का होता है, एक, हमें अंडरूट 2 खत कितने होगा अंडरूट रखी कि तीस के सामने वाली बुजा एक गुना होती है 60 के सामने वाली ऑंडरूट तीन और see 45-45 कblesिक होता ही एक अंडरूट द होता है अब आपको क्या जयानना हैए मैं ये किसी दीवार के साथ कोई CD तो अमेशा जो दीवार होगी वो इस तरह से होगी यह क्या है दीवार है दीवार के साथ कोई CD तो यह क्या है जमीन है यानि कि धरती है और वो CD CD कैसे रखी होगी इस तरह से रखी होगी यह क्या है CD यह इस तरह से जब आप प्रेक्टिस करोगे तो यह इमेज जो है वो आपके दिमाग के अंदर बन जाएगी और इसी तरह से आप पैन और पेपर का यूज छोड़ सकते हो तो यह कौण आपका हमेशा कितने डिगरी का होगा 90 डिगरी का यह दीवार होगी हमेशा इस तरह से जरती ऐसे होगी और CD कैसे रखी जाती है तिर्ची रखी जाती है यह दी किसी दीवार के साथ कोई CD जिसकी लंबाई 18 मेटर है तो CD की लंबाई कितने मीटर है 18 मीटर तो आपने CD की लंबाई 18 मीटर लिख दिया फिर कह रहा है एब हम हुए जमीन के साथ 60 डिगरी का कोण बनाती है CD ये रही जमीन ये रही इसके साथ कितने डिगरी का कोण बनाती है 60 degree का तो आपको अमेशा द्यान लखना यह 90 यह 60 है और यह कितना बचेगा आपका 30 डिगरी बचेगा फिर पूचाए दीवार की होचाई यानि कि यह वाली माप बताओ धर्ति यह दीवार का क्या आधार दीवार के आधार से सीडी की 36 दूरी यह दीवार का आधार हो गया यह कितनी दी रखी अठार है तो यह तो मैंने आपको कंसेप्ट बताया है यह कंसेप्ट आपके दिमाग में रहना चाहिए अगर आपको पेन और पेपर का यूज छोड़ना है यह क्या रहना चाहिए 30-60-90 एक अंडर रूट तीन दो और 45-45-90 में क्या रहना चाहिए 112 तो कितना गुना आएं नो गुना दो पराबर 8-18 कंसेप्ट हमारा दो है कोस्ष्यं 8-18 कह रहा है कितना गुना नो गुना तो जो गुना यहां पर िलए वोही गुना हम सभी के साथ कर दींगे तो sagt के सामने जो अनपात होता अंडरूर मेटर जो कस्टनी नहीं लगा रहा हैрий स से इसमें एक में 9 का गुणा करेंगे। क्योंकि एक बार गुणा आता होई कुना हम सबसक्त करेंगे। एक का 9 के साथ गणा किया नौ। तो 30 के सामने वाली भुजा कौन सी है ये इस के अंदर मैं कुछ और मोडिफाई करें आपको और प्रेक्स कराता हूँ ठीक है। अगर आपको यह question कुछ change कर देता है और यहाँ पर question 60 degree angle ना दे करके 45 degree का कौन देता है कितने degree का 45 और जो दीवार cd की लंबा ही है वो आपको दे दी 24 under root 2 meter इस तरह से दे दिया कैसे बनाएंगे यह दीवार हो गई इस तरह से यह cd हो गई और यह क्या हो गया जमीन हो गई यह क्या हो गई दीवार यह क्या हो गई cd और यह क्या हो गई जमीन यह कोण हमेशा कितने degree का रहेगा 90 अब क्या कह रहा है जो cd की लंबा ही है वो 24 under root 2 है इसका मतलब यह वाली माप कितनी है 24 अंडरूट 2 मीटर फिर कह रहा है जो जमीन के साथ ये कितने डिगरी का कौण बना रही है 45 ये CD हो गई ये जमीन कितने डिगरी का कौण 45 डिगरी का कौण तो ये कौण भी कितना होगा 45 आपको क्या देखना है कि हमें brain use करना है कि किस कोण के सामने है जो CD की लंबाई CD हमेशा ऐसे होगी किस कोण के सामने है 90 तो 90 के सामने हमारा कंसेट क्या कहता है ट्राइंगल देख लो 45 45 90 वाला कंसेट चलेगा तो brain हमारा work करना चाहिए कि 45 45 90 में 90 के सामने अंडरूट 2 होता है लेकिन question कितना दे रहा है 24 underroof-2 हमारा यह underroof-2 है और question में कितना दिया है 24 underroof-2 कितना गुणा हुआ है 24 बबर do में 24 का गुणा करेंगे तब कितना आएगा 24 underroof-2 अगर कोई गुणा नहीं निकाल सकता है तो मैं उसके के लिए बता देता हूं किस वाले बद में आप इसका बाग देदो 24 अंडरूट दो में अंडरूट दो का बाग दोगे तो कितने आएगा 24 सभी में कितने का मुल्टीप्लाई कर दो 24 यह 24 हो गया इसमें 24 का करेंगे तो यह भी 24 हो गया मतलब 45-45 के सामने जो बोजा एं इस 45 क के सामने वाली भुजा कितने मीटर आई 24 इस तरह से आप बहुत ही भास्ट तरीकी से क्वेश्चन का सॉल्यूशन कर सकते हो और मैंने यहाँ पर किसी भी क्वेश्चन के अंदर अभी दो क्वेश्चन कराएं किसी में भी लाल बटी कक्का का यूज नहीं किया है अब अगली क्वेश्चन की और चलते हैं इसी तरह से हम मैं आपको जो आपकी दो या तीन वीडियो के बाद कुछ हार्ड क्वेश्चन भी लेके आँगा जिसमें इस तरह के क्वेश्चन होते हैं यदि किसी जाज का उन्नेयन कौन ये किस्तिती से 30 से 45 हो जाता है बिना किसी लाल बट को नदी में नाव से देखने पर उन्नेयन कौन 60 डिगरी बनता है उन्नेयन कौन कितने डिगरी बनता है? 60 डिगरी अब आगे आपको कहाएं यदि पुल से नाव की 36 दूरी 1200 मीटर है तब नदी से पुल की उंचाई क्या होगी? बहुत ही सिंपल तरीके से अब कोश्चन को इस तरह के कोश्चन को भी सॉल्व करेंगे देखो यदि किसी पुल को नदी में नाव से देख रहे है तो अब आपका जैसे कि ये नदी है ठीक है? इमेजन करना है ये वाला क्या हो जाएगा आपका? पुल की उंचाई हो जाएगी? ये उसकी इस जगह से ये पुल है ये से उंचाई है पुल की और यहां से इस जगह पर कोई क्या है? नाव यह क्या हो गई पुल से 36 दूरी यहाँ पर कोई नाब है वो पुल की और आ रही है यह पुल की क्या है उन्चाई है अब देखो जथि किसी पुल को नदी में नाब से देखने पर 19 कौड साठ डिग्री बनताय है नाब में यहाँ से देखने 10 कौड उन्नेयल का मतलब होता है वो तो प्लस नैयल यानि कि हमने जो घरदा ने वो कितनी उपर किया है तो कितना उपर किया है 60 डिगरी तो उन्नेयल कोण हमेशा उपर की और देखने पर बनता है और अबनमन जो बनता है वो हमेशा नीचे की और देखने पर बनता है कितने degree है? 60 degree फिर कहे रहा है, यदी pull से नाव की 36 धूरी, ये pull pull मतलब अशे यहां पर है लेकिन इस से और इस जगह तक नाव की 36 धूरी है वो 1200 मीटर है, कितने मीटर है? 1200 मीटर, तब नदी से यानि के ये नदी है इससे pull की उचाही क्या होगी यह वाली चीज आप से पूचिए यह कौन हमेशा कितने डिगरी का होगा 90 यह कितने का होता है 30 कौन सा पैटरन लगेगा हमारा इसमें 30 60 90 का और 30 60 90 में बताया था 132 और बड़ी संक्या पर अंडरोड अब आपको देखना है कि जो value दे रखी है वो किस कौन के सामने दे रखी है तो 30 के सामने आपको कितना दे रखा है 1200 30 यानि कि एक है इसके सामने कितना दे रखा है 1200 तो कितना गुना देखो 30 के सामने वाली भुजा बारे सो दे रखी आपको एक बराबर बारे सो तो कितना गुना है यह बारे सो गुना है सभी में बारे सो का गुना करेंगे अंडर सो अंडरूर तीन दो में 12 का गोचा किया कितना या 2400 इस तरह से आपने लब्बे के सामरे वाली भुज़ा यानि कि ये वाली भुज़ा कि उस्टाlying 000 कि सामें वाली भुज़ा कितनी है तब आएगा आपका अंसर 2400 मीटर इस तरह से आपने बहुत ही आसान तरीके से इस वीडियो के अंदर क्वेश्चन करने का सिंपल मैथड समझाए इसके आगे आपको कुछ वीडियो जो भी आएंगी दो या तीन सिंपल कंसेप्ट से हम किस तरह से 19 अबनेन वाले क् कर सकते हैं उसके बाद दो या तीन वीडियो आएंगी जिन में हम उन्हें कोंड या अबनामन कोंड जो है वो इस्तिति के अनुसार चेह जोता जा रहा है तो आप कंटिन्यू वीडियो देखिए पहले इस कंसेप्ट को समझें जिससे कि मैं आपको 5 ये 6 वीडियो के अंद